नमस्कार साथियों, मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. सबसे पहले एम्स की सभी बेटियों को, सभी बहनों को जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है, उनको एम्स सेकेंड राउंड काउंसलिंग पर अपडेट देने के लिए आपके साथ जुड़ा हूँ और आप सबका स्वागत करता हूँ। देखिएगा, जिन भी बहनों ने AIIMS BSC NURSING का एग्ज़ाम दिया था, उनके सेकेंड राउंड काउंसलिंग के COLLEGE ALLOTMENT पर एक बहुत बड़ा अपडेट है जो मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ। साथ ही साथ कितनी सीटें सेकेंड राउंड के लिए अभी खाली हैं उस पर भी हम बात करेंगे कि वैकेंट सीटों की क्या स्थिति है, 2023 में कितनी सीटें खाली थी, अलॉटमेंट कब जारी होगा, कितने बजे जारी होगा, आज जारी होगा या कल जारी होगा, इस पर भी बात करूँगा। और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊँगा कि अब इस सेकेंड राउंड के बाद जो मॉपअप राउंड होने वाला है, क्या उस मॉपअप राउंड में सभी बच्चों को मौका मिलेगा? जो नॉट क्वालिफाई है उनको चांस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस पर भी हम बात करेंगे। देखिएगा, सबसे पहले तो मैं आपको बात बता दूँ कि सेकेंड राउंड के लिए कौन बच्चे क्वालिफाई है। देखो, जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला था और जिन्होंने काउंसलिंग करवाई थी, फर्स्ट राउंड के अंदर जिन्होंने चॉइस फिलिंग की थी और कॉलेज नहीं मिला, उनको सेकंड राउंड में कॉलेज अलॉट होगा। नंबर टू, जिन बच्चों ने फर्स्ट राउंड में कॉलेज ज्वाइन कर लिया था लेकिन अपग्रेडेशन के लिए क्लिक किया था कि हम तो अपग्रेड करवाएँगे, उनको भी यहाँ मौका मिलेगा। और जिन बच्चों ने कॉलेज ज्वाइन ही नहीं किया था, जिनको पसंद नहीं था और सीधे सेकंड राउंड के लिए ट्रांसफर हो गए थे, उनको भी इस राउंड में कॉलेज मिलेगा। अब देखिएगा बच्चों, बात बड़ी यह है कि भाई एम्स का तो अलॉटमेंट जो है वो 25 जुलाई को आने वाला था। एम्स का अलॉटमेंट तो 25 जुलाई को आने वाला था, तो क्या एम्स ने शेड्यूल को चेंज कर दिया क्या? जी हाँ बच्चों, एम्स ने अपने शेड्यूल में काफी बड़ा बदलाव कर दिया है और इसे ही एम्स कहते हैं। एम्स ही वो इंस्टीट्यूट है बेटा जिसने जो डेट दी थी अलॉटमेंट जारी करने की, उससे भी दो दिन पहले अलॉटमेंट जारी कर रहा है, है ना। इस एम्स को लगा कि बच्चों की क्लासें लेट हो जाएगी, तो पहले जो डेट थी वो 25 तारीख थी अलॉटमेंट जारी करने की, उस डेट को दो दिन पहले लेके आ गए और आज है 23 जुलाई और ये इन्होंने रिवाइज शेड्यूल जारी किया है बेटा, और आपका जो अलॉटमेंट है वो आज ही जारी होगा।
आज है ट्यूसडे और आज 23 जुलाई को ही आपका अलॉटमेंट आ रहा है। देखो इन्होंने ये रिवाइज शेड्यूल भी जारी किया था, है ना। देखो BSc nursing revise schedule as per rule for second round, है ना, देख सकते हो आप। तो सेकेंड राउंड का सीट अलॉटमेंट कब आ रहा है भाई? आज आने वाला है बच्चों, आज 23 जुलाई को ही सीट अलॉटमेंट आएगा। 25 जुलाई वाली जो डेट थी उसको बदल दिया गया है। इसके बाद में बच्चों देखो सबसे पहले तो ये क्या जारी करेंगे आज, वैकेंट सीट पोजीशन। देखो बच्चों वैकेंट सीट पोजीशन का मतलब है कितनी सीट खाली है, कितनी सीटों के लिए अलॉटमेंट जारी कर रहे हैं, वो सीट मैट्रिक्स खाली सीटों की डिटेल जारी करेंगे। और, और आज बच्चों सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट भी जारी कर देंगे, है ना। पहले 25 को आना था, वो भी आज जारी हो जाएगा। और भाई online acceptance of allotted seat, जो सीट अलॉट होगी उसको ऑनलाइन बच्चों को एक्सेप्ट करना है, है ना। और वो सीट एक्सेप्ट करने का या रिजेक्ट करने का जो ऑप्शन है वो आपको 25 जुलाई सुबह 10 बजे से 29 जुलाई शाम 5 बजे तक रहेगा। मतलब 25 जुलाई से 29 जुलाई तक आपको रिपोर्टिंग करवानी पड़ेगी, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी, 25 से 29 ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, ध्यान से सुनना भाई। जिनको भी कॉलेज मिलेगा है ना, उन बच्चों को 25 से 29 जुलाई के बीच में रिपोर्टिंग करवानी है और इसी के बीच, इसी डेट के बीच में डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं, है ना। पहले ये डेट क्या थी बेटा? पुराने शेड्यूल में ये डेट क्या थी? पुराने शेड्यूल में ये डेट थी 26 जुलाई 2024 से 31 जुलाई 2024। इस डेट को पता नहीं क्यों AIIMS ने बेटा बदल दिया है, AIIMS ने इस डेट को बदल दिया है। तो इसलिए पुराने शेड्यूल के भरोसे कोई ना रहे, शेड्यूल पूरी तरह से चेंज हो गया है। ओके बेटा, बिल्कुल जी। अब देखो अलॉटमेंट डाउनलोड होगा कहाँ पे, आएगा कहाँ पे? तो देखो बेटा जो अलॉटमेंट लेटर है वो तो आपको इस AIIMS की साइट AIIMS exams dot A C dot in पे जाना है। फिर आपको AIIMS BSC NURSING वाला जो लॉगिन पेज है उस लॉगिन पेज पे जाना है और आपको अपने आईडी पासवर्ड डाल करके और इस पोर्टल को लॉगिन करना पड़ेगा। आरयूसी डाल करके लॉगिन करोगे तो अंदर डाउनलोड अलॉटमेंट का आपको ऑप्शन सीट अलॉटमेंट का मिल जाएगा। सीट एलोकेशन वाले ऑप्शन पे जाकर के आपको अगर कॉलेज अलॉट हुआ है तो आपका अलॉटमेंट अंदर क्या हो जाएगा बेटा, डाउनलोड हो जाएगा। वैसे बच्चों एक वेबसाइट पे पीडीएफ भी आएगी। वेबसाइट पे क्या आएगी, सीट अलॉटमेंट की एक पीडीएफ आएगी और उस पीडीएफ में सभी बच्चों के एक तरफ रोल नंबर होंगे, सामने अलॉटेड कॉलेज का नाम होगा। तो वो लिस्ट वेबसाइट पे भी आएगी, है ना, और जिनको अलॉट होगा उनका अलॉटमेंट लेटर लॉगिन पेज के अंदर आपको मिलेगा। ओके, बिल्कुल। अगला पॉइंट।
अगला पॉइंट ये है कि कितनी सीट खाली रहेगी सर, कितनी सीटों के लिए अलॉटमेंट होगा। तो देखो बच्चों, अगर हम 2023 की बात करें तो पिछले साल तीन सौ छियालीस सीट खाली थी एक हजार में से, है ना। पिछले साल लगभग एक हजार में से तीन सौ छियालीस सीट खाली थी। मतलब आप ये कह सकते हो कि पिछले साल पैंतीस प्रतिशत सीटें जो है वो बच्चों वैकेंट थी, सेकंड राउंड में भरी, भरी गई थी, है ना। वैसे पैंतीस परसेंटेज पूरी नहीं भरी गई थी, पहले तीन सौ छियालीस खाली थी, सेकंड राउंड का अलॉटमेंट आया, बच्चों ने रिपोर्टिंग करवाई, इसके बाद भी पचास साठ सीटें मॉपअप राउंड के लिए खाली हो गई थी, जो फिर लास्ट में मॉपअप राउंड में भरी गई थी, ठीक है ना, बिल्कुल। अब बच्चों देखो, देखें पिछले साल अगर तीन सौ छियालीस सीटें खाली थी तो इस बार कितनी खाली होगी जी? इस बार भी मुझे यही लग रहा है लगभग लगभग बच्चों इस बार भी तीन सौ से चार सौ के बीच में सीट खाली हो सकती है। ये हमारा अनुमान है बच्चों, है ना, ये एक अनुमान है कि लगभग इतनी सीटें खाली रहेगी, ठीक है ना। तो ये अनुमानित इतनी सीटें आपकी इस बार भी क्या रहने वाली है, खाली रहने वाली है। अब देखो बच्चों, वैसे टोटल सीटें हैं कितनी, तो ये बच्चों पूरा सीट मैट्रिक्स है, आप देख लो। दिल्ली, बठिंडा, भोपाल, भुवनेश्वर, बीबीनगर, बिलासपुर, देवघर, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, जोधपुर, कल्याणी, मंगलागिरी, नागपुर, पटना, रायबरेली, रायपुर और ऋषिकेश। बारह सौ इक्यानवे सीट खाली है। अब सबसे ज्यादा सीटें किधर खाली रहेगी मैं आपको बता दूं, सबसे ज्यादा सीटें आपको कहां कहां पे मिलने वाली है मैं आपको बता दूं। ये बीबी नगर है, इसमें सीट ज्यादा खाली रहेगी, आप देखना, है ना। इसके अलावा आपके मंगलागिरी में सीट ज्यादा खाली रहेगी, है ना। इसके अलावा बच्चों अगर हम बात करें जम्मू गुवाहाटी, ये नए AIIMS हैं, हो सकता है इनमें ज्यादा सीटें खाली रहे। देवघर में हो सकता है ज्यादा खाली रहे, बिलासपुर में, है ना। ये ये जो AIIMS है ना बच्चों, इनके अंदर ही ज्यादा, रायपुर हो गया आपका, इनमें ज्यादा खाली रह सकती है, है कि नहीं, बिल्कुल। बाकी तो ज्यादातर में जो है मेरे दोस्तों एवरेज सीटें ही खाली रहेगी। आप ये मानो कि लगभग लगभग एक AIIMS को अगर एवरेज मान लो तो दस सीट तो हर एक AIIMS में खाली रहेगी रहेगी। मतलब ऑन एंड एवरेज कितनी सीट खाली रहेगी, दस प्लस। ऑन एंड एवरेज कह रहे हैं बेटा दस से पंद्रह के बीच सीटें हर एक AIIMS में आपको खाली मिलेगी। दस से पंद्रह के बीच प्रत्येक AIIMS में सीटें खाली है, है ना, जिसके लिए अलॉटमेंट होगा। अब पहले राउंड में कट ऑफ ये रही थी बच्चों, पहले राउंड के अंदर ओबीसी में बच्चों ग्यारह सौ तैंतालीस रैंक तक कॉलेज, सॉरी जनरल में ग्यारह सौ।
पर ये फर्स्ट राउंड कट ऑफ है बच्चों, फर्स्ट राउंड कट ऑफ, ये पहले राउंड की कट ऑफ थी हमारी, ग्यारह सौ तैंतालीस रैंक तक कॉलेज मिल गया था। अब आज जो है जो मेरिट आने वाली हम देखते हैं, लगभग बच्चों संभावना तो ये लग रही है कि भाई तेरह सौ से पंद्रह सौ रैंक तक कॉलेज अलॉट हो जाएगा। पंद्रह सौ तक तो हो ही जाना चाहिए, मे बी सत्रह सौ तक भी जा सकता है। ओबीसी में अगर हम बात करें बेटा, ओबीसी में तो ओबीसी में सत्रह सौ तैंतीस रैंक तक बच्चों को मिल गया है। ऐसा लग रहा है कि भाई साहब दो हज़ार के अराउंड, दो हज़ार से लेकर बाईस सौ तक जो है सीट अलॉटमेंट हो सकता है बच्चों को। देखते हैं क्या होता है। दो हज़ार रैंक तो फाइनली दो हज़ार तक तो हो ही जाना चाहिए, इतना तो लग ही रहा है। अब इसके बाद एससी में पहले राउंड में बच्चों पाँच हज़ार देख रहे हैं, पाँच हज़ार चार सौ छः, एससी में पाँच हज़ार चार सौ छः है ना, यहाँ तक बच्चों अलॉटमेंट हुआ है। मुझे लगता है कि यहाँ पे लगभग सात हज़ार रैंक तक अलॉटमेंट हो सकता है एससी कैटेगरी में। और एसटी में तो बच्चों ग्यारह हज़ार पच्चीस तक हो चुका है अलॉटमेंट, तो लगभग यही एससी में आपकी रैंक रहेगी ग्यारह हज़ार बारह हज़ार हो सकता है। एसटी में हो सकता है कम भी हो जाए रैंक। ईडब्ल्यूएस में तीन हज़ार दो सौ इक्यासी, ईडब्ल्यूएस में मुझे लगता है कि लगभग आपके पैंतालीस सौ तक भी रैंक जा सकती है, पाँच हज़ार तक भी रैंक जा सकती है ईडब्ल्यूएस में। ठीक है भाई, देखते हैं क्या होता है। अब बच्चों एक बड़ा पॉइंट यह है कि सर अगर हमें जो कॉलेज अलॉट हुआ, क्योंकि अपग्रेडेशन वाले बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने कॉलेज चेंज के लिए अप्लाई करवाया है, तो अगर सर हमारा कॉलेज चेंज हुआ है ना, पहले सर मुझे मान लो मिला गोरखपुर, अब अगर मुझे सर भटिंडा मिल गया और वो भी मुझे अगर पसंद ना हो तो मैं क्या करूं? तो भाई अब अब वो पसंद हो या ना हो ज्वाइन करना पड़ेगा आपको। अब जिन भी बच्चों का कॉलेज चेंज हुआ है, चेंज कॉलेज अगर आपको पसंद नहीं है तो भी ज्वाइन करना पड़ेगा आपको। तो भी क्या करना होगा, ज्वाइन करना होगा। ओके, बिल्कुल जी, ये कंपलसरी है बेटा, है ना। अगर ज्वाइन नहीं करोगे तो क्या होगा, तो आपके कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह जमा होंगे ना, एम्स वाले तो देंगे नहीं। ठीक है, अब देखो बेटा यहाँ पे अगला पॉइंट है, और आप अगर ज्वाइन नहीं करोगे तो आगे जो भी राउंड होंगे उनमें भी आप शामिल नहीं हो पाओगे, है ना। पर ज्वाइन कर लेना चाहिए। लेकिन अगर किसी बच्चे के साथ ऐसा हुआ है कि बहुत दूर कॉलेज मिल गया अपग्रेडेशन के बाद, तब तो बेटा फिर आपको डिसीजन लेना है। अब देखो चेंज नहीं हुआ, जिन बच्चों का चेंज नहीं हुआ है उनको क्या करना है जी? चेंज नहीं हुआ है तो इसका मतलब आपका सेम ही कॉलेज रहा है, तो फिर आपको कुछ नहीं करना है। ऑलरेडी आपकी वहाँ रिपोर्टिंग हो चुकी है, पहले आपने करा दी फर्स्ट राउंड में, है ना। हाँ, फिर भी आप एक बार अपने कॉलेज में मेल करके या कॉल करके पूछ भी सकते हैं, है ना। हाँ, जिन भी बच्चों का चेंज नहीं होता है तो उनका पहले वाला कॉलेज हटा नहीं है, पहले वाला सुरक्षित है। समझ में आ गई बात? हाँ, जिन बच्चों का चेंज हो गया है उनको उनको नए कॉलेज में जाके ज्वाइन करना होगा। तो क्या सर पुराने कॉलेज से डॉक्यूमेंट वगैरह कलेक्ट करने हैं क्या? देखो पुराने कॉलेज से डॉक्यूमेंट वगैरह सारी चीज़ें नए कॉलेज में ट्रांसफर हो जाएगी। हाँ, आपको तो नए कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग करनी होती है। अब बच्चों देखो देखें, जिन बच्चों को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है आज, उनका क्या होगा? देखो वैसे तो अलॉटमेंट आने दीजिए, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन जिनको भी अलॉट नहीं हुआ है उनको इसके बाद मॉपअप राउंड होगा। मॉपअप राउंड बोल सकते हो, ओपन राउंड बोल सकते हो, है ना। तो उस मॉपअप राउंड के अंदर चांस मिलेगा आपको। भी मॉपअप राउंड में भी लगभग 100 प्लस सीटें खाली रहेगी। जो मॉपअप राउंड आएगा ना, उसमें भी 100 प्लस सीटें जो है आपकी खाली रहेगी, ऐसा लग रहा है, है ना। हाँ जी। इसके बाद में बच्चों जो नॉट क्वालिफाई कैंडिडेट है, क्या उनको मॉपअप राउंड में शामिल किया जा सकता है? तो बच्चों इसके लिए हम लोग एक मुहिम चलाना चाह रहे हैं। हम एक एम्स से रिक्वेस्ट करेंगे। जनरली बच्चों एम्स शामिल नहीं करता है। हकीकत में आपको बता दूं कि जो नॉट क्वालिफाई होते हैं एम्स उनको मॉपअप राउंड के अंदर शामिल नहीं करता है। हमारी लंबे समय से रिक्वेस्ट जरूर रही है कि आपको क्वालिफिकेशन का जो क्राइटेरिया है वो थोड़ा कम करना चाहिए। कई बार ऐसा भी हुआ है बेटा एम्स के अंदर सीटें खाली रह गई, फिर भी एम्स ने क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया कम नहीं किया, है ना। तो इस पे एम्स को सुधार करने की ज़रूरत है। अभी ये राउंड होने दो बेटा, इसके बाद अपन एक अभियान भी चलाने वाले हैं। बट अगर इन्होंने बच्चों शामिल किया भी तो थोड़ा सा क्राइटेरिया कम करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला, ये भी मैं आपको बता दूं, है ना। हाँ, अब बच्चों देखो जनरली संभावना कम है, फिर भी मान लो वो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया कम करते हैं तो भी थोड़ा बहुत करेंगे, ठीक है ना। हाँ जी। अब बच्चों बाकी चीज़ें तो अपन बाद में देख लेंगे, डॉक्यूमेंट वगैरह क्या चाहिए। काफ़ी बच्चे मुझे कह रहे थे कि सर आप ड्रॉपर के लिए एक बैच लेके आओ, जो भी ड्रॉपर बच्चे हैं जो बीएससी नर्सिंग की प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोबारा, है ना, या जिन बच्चों ने केवल 2024 में एग्जाम दिया, जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं की, जो नए बच्चे हैं, तो मैं आपको बता दूं बेटा, ये जो बैच है ना, ये एक ऐसा बैच है बेटा जिसको हम टारगेट 90 प्लस बैच कह रहे हैं, है ना। टारगेट 90 प्लस या टारगेट 85 प्लस, है ना। कोई भी बच्चा अगर इस बैच में जुड़ेगा ना तो ये स्कोर उसे हम दिलाएंगे। देखिए भाई, इसके लिए उन्हें सारी जो क्लासेज है वो प्रॉपर अटेंड करनी पड़ेगी। ये हमारा टारगेट रहेगा, टारगेट 85 प्लस, ठीक है, टारगेट 85 प्लस, टारगेट 90 प्लस, ये अपन एक टारगेट लेके चलेंगे बेटा। देखो थोड़े बहुत कम ज्यादा नंबर हो सकते हैं, वो अलग चीज है, लेकिन हमारा टारगेट ऊपर होगा। और जैसे इस बार इस Vijay Education से जो स्टूडेंट स्टार्टिंग से जुड़े हुए थे, जिन्होंने पूरे 12 महीने तैयारी की, ज्यादातर जो कैंडिडेट थे वो सेलेक्ट हुए। आपने देखा ही होगा बेटा, प्रत्येक AIIMS के अंदर एडमिशन लेने वाली बेटी Vijay Education से ऑनलाइन पढ़ के आई, ठीक है। मैं उन तमाम बेटियों का कहीं ना कहीं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस विजय परिवार को बहुत सपोर्ट किया है, इस भाई को बहुत सपोर्ट किया है। मैं आप तमाम बेटियों के लिए हर संभव प्रयास करता हूं बेटा, मैंने मेरी तरफ से कभी कमी नहीं छोड़ी है आपके लिए। हर एक कदम पे मैंने कभी घड़ी में आपके लिए टाइम नहीं देखा कि मैं इतने टाइम तक ही पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। मैंने नॉन स्टॉप आप लोगों के लिए क्लासें चलाई है। मेरा सपना यही था कि मैं AIIMS में बहुत बड़ी संख्या में मेरी बहनों को एडमिशन दिलाऊं, और मैं ये भी दावा करता हूं कि इस बार 2025 के अंदर सबसे ज्यादा संख्या में हर एक AIIMS में जाने वाली बेटी, हर एक AIIMS में जाने वाली बहन हमारी विजयंस होगी। और बेटा आपका AIIMS में एडमिशन नहीं होता केवल, आप ये समझो कि आपकी AIIMS में जॉब लग रही है, क्योंकि 4 साल बाद जब नॉरसेट का एग्जाम होगा तो सबसे पहले सिलेक्शन आपका होगा, इसमें कोई दो राय नहीं बेटा। आपको मेहनत करनी है वहां जाके। जिन भी बच्चों को AIIMS अलॉट हुआ है, मैं उनको भी कहना चाहता हूँ बेटा आप इसे अपनी एक जॉब मानो, नौकरी मानो, करियर मानो, लग जाओ, बहुत अच्छी मेहनत करो, बढ़िया पढ़ो, आप जबरदस्त पढ़ो, है ना। आप ये सोचो कि मेरे मम्मी पापा के क्या सपने थे, मैं जब AIIMS में मेरा सिलेक्शन हुआ तो उनके आंखों में खुशी के आंसू थे। मुझे मेहनत करनी है बेटा, एक टारगेट बना करके अच्छी तैयारी करनी है, याद रखना। केवल AIIMS मिल गया हम खुश हो गए, है ना। अभी आखिरी खुशी उस दिन मिलेगी जिस दिन हमारा नर्सिंग ऑफिसर में सिलेक्शन होगा, ये ध्यान रखना बेटा, ठीक है। हाँ, यही मैं कहना चाहता हूँ। तो तमाम मेरी बहन, कोई भी मेरी बेटी जो पढ़ना चाहती है, है ना, तो वो इस बैच को ज्वाइन कर सकती है, है ना। तो ये बैच है जो न्यू कैंडिडेट है उनके लिए भी यही बैच है बेटा। हमने इसको इस तरह से बनाया इस बैच को कि बहुत ही शानदार और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीजें यहाँ पे मिलने वाली है। बहुत ही बढ़िया कंटेंट हम यहाँ डिलीवर कर रहे हैं। फीस हमने इस बार भी नहीं बढ़ाई है, फीस वही जो पिछले साल थी वही इस बार रखी है बेटा, 990 रुपये। इस फीस में AIIMS की तैयारी कराना हमारे लिए चुनौती जरूर है।
फीस कम है तो क्या हुआ, हौसला तो कम नहीं है ना। आप बहनों का अगर सपोर्ट रहेगा तो अपन इसी तरह से डट के काम करते रहेंगे, मेहनत करवाते रहेंगे, ठीक है ना। और जिनका भी मेरे बेटियों का सिलेक्शन हुआ है, मैं आपको भी कहना चाहता हूँ, आपके कोई भी रिलेटिव हो, रिश्तेदार हो, जो AIIMS में तैयारी करना चाहें, प्लीज़ आप उनको बताएं। हम बहुत मेहनत कराते हैं। देखो बेटा, सिलेक्शन एक दिन में या एक महीने में या एक दो महीने की तैयारी में नहीं होता, आप भी समझते हैं। ये कंपटीशन है, इसमें मेहनत करनी पड़ती है, समय देना पड़ता है, है ना। हाँ, तो इस बैच में अपन लाइव क्लासें चलाएंगे बेटा, प्रॉपर आपको नोट्स प्रोवाइड करेंगे, डीपीपी प्रोवाइड करेंगे। इस बार हमने एक डाउट का अलग से पोर्टल बना रखा है, है ना। और उस डाउट पोर्टल में 15 अगस्त के बाद हम अलग से डाउट सेशन चलाने वाले हैं, है ना। और लाइव क्लासों के साथ साथ हर एक क्लास की रिकॉर्डिंग ऐप के अंदर आपको सेव मिलने वाली है और आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिलने वाली है अंदर, ठीक है ना। आप इस बैच के साथ जुड़िए। आपको भरोसा विजय सर पे करना है, आपको भरोसा अपने इस बड़े भाई पे करना है, बाकी जिम्मेदारी मेरी है। मैं प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ, बहुत ही शानदार टीम के साथ आपको पढ़ाने वाला हूँ। मैं खुद बायो पढ़ाऊंगा अंदर बैच में, तो कोई कमी नहीं रखेंगे अपन, ठीक है ना बेटा। ये बैच दोनों ही लैंग्वेज में होने वाला है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो जो भी ज्वाइन करना चाहता है, या तो सीधा ऐप में जाके ज्वाइन कर लो। ऐप में जब जाओगे, है ना, तो प्रोसीजर भी लगभग पता ही है सभी को। ऐप पहले गूगल प्ले स्टोर से Vijay Education डाउनलोड कर लो, है ना। ऐप डाउनलोड करने के बाद ऐप में अपना मोबाइल नंबर डाल दो, है ना। मोबाइल नंबर डाल के जब ऐप को लॉगिन कर लोगे, ऐप ओपन हो जाएगा। ऐप जैसे ही ओपन होगा तो अंदर जो है आपको अंदर कॉलम दिखेंगे बेटा, बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल, एएनएम, जीएनएम के नाम से। आप बीएससी नर्सिंग पे आप क्लिक कर देना बेटा। भाई ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिया, है ना। फिर आप ओपन किया ऐप, ऐप को मोबाइल नंबर डाल के, फिर अंदर जो है बीएससी नर्सिंग पे क्लिक किया तो कोर्सेज की लिस्ट खुल गई। उसमें आपको विजेता बैच पे क्लिक करना है। तो नीचे लिखा हुआ आएगा 990 के पास I am interested, आपको उस पर क्लिक करना है। I am interested वाले सेक्शन पे जैसे ही क्लिक किया तो पेमेंट का जो लिंक है, इस बैच का जो पेमेंट है, उस पेमेंट का लिंक आपके व्हाट्सअप नंबर पे आ जाएगा। आपने जिस नंबर से ऐप लॉगिन किया है उसके व्हाट्सअप नंबर पे ही पेमेंट का लिंक आएगा। फिर उस लिंक पे व्हाट्सअप खोल के क्लिक करो, आगे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, एटीएम कार्ड, यूपीआई, जिसके थ्रू भी पेमेंट करना है कर दो। जैसे ही पेमेंट होगा बैच आपका एक्टिवेट हो जाएगा, है ना। या आप Vijay Education के इन नंबरों पे बेटा फ़ोन पे या गूगल पे डलवा दो।
है ना, और फिर अपना बैच चालू करा दो। नंबर क्या है? Nine six four nine seven two one two two nine, छियानवे उनचास बहत्तर बारह उनतीस। इसके अलावा छियानवे बहत्तर बहत्तर बारह उनतीस। ठीक है बेटा, बिल्कुल जी। तो ये बड़ी बात है। और इसके अलावा ये बेटा डॉक्यूमेंटेशन है, इनकी भी ज़रूरत होने वाली है। कोई भी डॉक्यूमेंट अगर अभी भी बना हुआ नहीं है, किसी भी बच्चे की टीसी, माइग्रेशन है ना, या ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट, ये डॉक्यूमेंट अभी भी आपके पास नहीं है तो आप तैयार रखना बेटा, इन सब डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ने वाली है। सीट अलॉटमेंट लेटर है, फाइनल रजिस्ट्रेशन की कॉपी है, एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट है, टेंथ की मार्कशीट है, ट्वेल्थ की मार्कशीट है, है ना। इसके अलावा आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र है, सीट अलॉटमेंट के साथ एक ऑफर लेटर डाउनलोड होता है वो भी चाहिएगा, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट के साथ टीसी वो भी चाहिएगी। ठीक है ना बेटा, बिल्कुल। बाकी आज अलॉटमेंट आ जाएगा, आज शाम तक आपका अलॉटमेंट आ जाएगा, आज शाम तक, है ना। लगभग आप मान के चलो कि आज शाम को आपका जो है दो बजे के बाद, दो बजे के बाद कभी भी आ सकता है अलॉटमेंट। आते ही मैं लाइव आ जाऊंगा और हम कट ऑफ पे फिर बात करेंगे। ठीक है बेटा, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू बेटा। इस वीडियो को प्लीज़ एक बार शेयर कर दीजिएगा सभी बच्चे, और जो नए हैं वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और इसके अलावा बेटा ऐप डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, विजय एजुकेशन ऐप आप सब मोबाइल में डाउनलोड ज़रूर करें, है ना। बिल्कुल जी, ये मेरा आपसे निवेदन रहेगा। ठीक है, thank you so much, thank you.